नमस्कार दोस्तों, kamai ke mauke YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं बरसात में करें पपीता की वैज्ञानिक खेती और कमाएं लाखों रुपए की इनकम। दोस्तों, पपीता सबसे कम समय में फल देने वाला पेड़ है, इसलिए कोई भी इसे लगाना पसंद करता है। पपीता न केवल सरलता से उगाया जाने वाला फल है, बल्कि जल्दी लाभ देने वाला फल भी है। यह स्वास्थ्यवर्धक तथा लोकप्रिय है, इसी से इसे अमृत घट भी कहा जाता है। पपीता में कई पाचक एंजाइम भी पाए जाते हैं तथा इसके ताजे फलों को सेवन करने से लंबी कब्जियत की बीमारी भी दूर की जा सकती है। दोस्तों, अब बात करते हैं जलवायु व समय। पपीते की खेती के लिए पौधा आमतौर पर जून जुलाई में लगाया जाता है, लेकिन कुछ इलाकों में जहां सिंचाई की व्यवस्था अच्छी होती है वहां पर इसे सितंबर और अक्टूबर में भी लगाया जाता है। अब बात आती है भूमि व उसकी तैयारी। जमीन उपजाऊ हो तथा जिसमें जल निकास अच्छा हो तो पपीते की खेती उत्तम होती है। जिस खेत में पानी भरा हो उस खेत में पपीता कदापि नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि पानी भरे रहने से पौधे में कॉलर रॉट बीमारी लगने की संभावना रहती है। अधिक गहरी मिट्टी में भी पपीते की खेती नहीं करना चाहिए। खेत को अच्छी तरह जोत कर समतल बनाना चाहिए तथा भूमि का हल्का ढाल उत्तम है। दो एक्स दो मीटर के अंदर पर लंबा, चौड़ा, गहरा गड्ढा बनाना चाहिए। इन गड्ढों में 20 किलो गोबर की खाद, 500 ग्राम सुपर फास्फेट एवं 250 ग्राम म्यूरेट ऑफ पोटाश को मिट्टी में मिलाकर पौधा लगाने के कम से कम 10 दिन पूर्व भर देना चाहिए। अब बात करते हैं पपीते की किस्म। pusa majesty एवं Pusa giant, Washington, Solo, Coimbatore, honeydew, Coorg honeydew, pusa dwarf, pusa delicious, Ceylon, pusa nanha आदि प्रमुख किस्में हैं। अब बात करते हैं पौधे तैयार करना। पपीते के पौधे बीज द्वारा तैयार किए जाते हैं। एक एकड़ में पौधे रोपण के लिए 40 वर्ग मीटर पौध क्षेत्र व 125 ग्राम बीज पर्याप्त रहता है। इसके लिए 1 मीटर चौड़ी व 5 मीटर लंबी क्यारियां बना लें। प्रत्येक क्यारी में खूब सड़ी गली गोबर की खाद मिलाकर व पानी लगाकर 15 से 20 दिन पहले छोड़ देते हैं। बीज को 3 ग्राम कैप्टान दवा प्रति किलो बीज की दर से उपचार करके 15 सेमी दूरी पर 2 सेमी गहरा बोएं। रोग से बचाव के लिए 100 लीटर पानी में 200 ग्राम कैप्टान दवा घोलकर छिड़काव करें। दोस्तों, अब बात करते हैं खाद्य एवं उर्वरक। एक पौधे को वर्ष भर में 250 ग्राम नत्रजन, 250 ग्राम स्फुर एवं 500 ग्राम पोटाश की आवश्यकता होती है। इसे बराबर भाग में बांटकर प्रति दो माह के अंतर से खाद तथा उर्वरक देना चाहिए। खाद तथा उर्वरक को मिट्टी में मिलाकर थैली में देकर सिंचाई करना चाहिए। इस मिश्रण को नर पौधों को और ऐसे पौधों को नहीं देना चाहिए जिसे 4 से 6 माह बाद निकालकर फेंकना है।
दोस्तों, पौधरोपण समय व विधि। खेत में जून माह में दो मीटर की दूरी पर 50 गुणा पचास गुणा पचास सेंटीमीटर गड्ढे खोदकर उनमें गोबर की खाद व मिट्टी की बराबर मात्रा मिलाकर भरें तथा सिंचाई करें ताकि मिट्टी बैठ जाए। जुलाई माह में एक गड्ढे में दो पौधे लगाएं। पौध पॉलीथीन के 25 गुणा दस सेंटीमीटर के लिफाफे में रेत व गोबर की खाद बराबर मात्रा में भरकर इसमें दो से तीन बीज एक लिफाफे में उगाकर भी तैयार कर सकते हैं। उगने के बाद एक लिफाफे में एक स्वस्थ पौधा रखें। दोस्तों, पपीते को रोगों से बचाएं। पपीता के प्रमुख रोगों में लीफ कर्ल और मोज़ेक रोग हैं। ऐसे में जब पपीता का पौधा बड़ा हो जाए तो बीमारियों से बचाने के लिए मेलाथियान और इसी को पानी में मिलाकर छिड़काव करना चाहिए। इस तरीके को अपनाकर पपीते की खेती करने पर प्रति पौध चालीस किलोग्राम तथा प्रति एकड़ दो सौ से दो सौ पचास क्विंटल तक पैदावार मिल जाती है। दोस्तों, जल प्रबंधन। पपीता के लिए सिंचाई का उचित प्रबंधन होना आवश्यक है। गर्मियों में छह से सात दिन के अंतराल पर तथा सर्दियों में दस से दो दिन के अंतराल पर सिंचाई करनी चाहिए। वर्षा ऋतु में पानी न बरसने पर आवश्यकता अनुसार सिंचाई करनी चाहिए। सिंचाई का पानी पौधे के सीधे संपर्क में नहीं आना चाहिए। दोस्तों, रोग व कीट प्रबंधन। पपीते के पौधों में mosaic, leaf curl, distortion, ring spot, जड़ें वन तना सड़न, एंथ्रेक्नोज एवं कली तथा पुष्प वृंत का सड़ना आदि रोग लगते हैं। इनके नियंत्रण में बोर्डो मिक्सचर पाँच अनुपात पाँच अनुपात बीस के अनुपात का पेड़ों पर सड़न गलन को खरोच कर लेप करना चाहिए। अन्य रोग के लिए व्लाइडाक्स तीन ग्राम या डाइथेनियम पैंतालीस दो ग्राम प्रति लीटर अथवा मेनकोजेब या जिनेव शून्य दशमलव दो परसेंट से शून्य दशमलव दो पाँच परसेंट का पानी में घोल बनाकर छिड़काव करना चाहिए अथवा कॉपर ऑक्सीक्लोराइड तीन ग्राम या ब्रासिकाल दो ग्राम प्रति लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करना चाहिए। पपीते के पौधों को कीटों से कम नुकसान पहुंचता है, फिर भी कुछ कीड़े लगते हैं जैसे माहू, रेड स्पाइडर माइट, निमेटोड आदि है। नियंत्रण के लिए डाईमेथोएट टीसीसी एक दशमलव पाँच मिलीलीटर या फास्फोमिडान शून्य दशमलव पाँच मिलीलीटर प्रति लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करने से माहू आदि का नियंत्रण होता है। दोस्तों, अब बात करते हैं फलों को तोड़ना। पौधे लगाने के नौ से दस माह बाद फल तोड़ने लायक हो जाते हैं। फलों का रंग गहरा हरे रंग से बदलकर हल्का पीला होने लगता है तथा फलों पर नाखून लगने से दूध की जगह पानी तथा तरल निकलता हो तो समझना चाहिए कि फल पक गया होगा। फलों को सावधानी से तोड़ना चाहिए। छोटी अवस्था में फलों की छटाई अवश्य करना चाहिए। दोस्तों, अब बात आती है उपज की। प्रति हेक्टर पपीते का उत्पादन पैंतीस से चालीस टन होता है। यदि एक हज़ार पाँच सौ रुपये टन भी कीमत अंकी जावे तो किसानों को प्रति हेक्टर चौंतीस हजार दशमलव शून्य शून्य रुपये का शुद्ध लाभ प्राप्त होगा। डॉट। दोस्तों, कैसी लगी वीडियो? पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और सब्सक्राइब करें kamai ke mauke यूट्यूब चैनल ताकि हमारी आगे आने वाली लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।